सना गाएं, सना गाएं, Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की। Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की। जो बचाता है वही देता है जिंदगी हमेशा की।
यीशु मसीह के पाक खूबसूरत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। प्रोग्राम Aao Sana Gaiin के साथ मैं हूं आपका होस्ट Pastor Asif Haroon. अजीज़ो, जैसा कि हर प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाते हैं मुख्तलिफ़ सिंगर्स के साथ, म्यूजिशंस के साथ, शायरों के साथ, और आज भी हमारे दरमियान खुदावंद के एक खूबसूरत परिस्तार मौजूद हैं जो अरसा 24 साल से music सीख रहे हैं और साथ साथ सिखा भी रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त म्यूजिशियन हैं और कंपोज़र हैं और worship लीडर हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Asim Naveed की, जो आज हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद है। Asim Naveed, हम आपको प्रोग्राम Aao Sana Gaiin में खुशामदीद कहते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.
कैसे हैं आप?
जी बिल्कुल ठीक ठाक।
तो आजकल यहीं पे खिदमत कर रहे हैं, फैसलाबाद में ही?
जी फैसलाबाद में जी।
Very nice. Asim, आपसे गुफ्तगू का सिलसिला बढ़ाते हुए मैं पूछना चाहूँगा कि music की जो तालीम है वो आपने कब, किस एज से शुरू की?
पिछले 24 ईयर्स से music सीख रहा हूँ।
हम्म।
तो मैं ग्रेड थ्री में था जब मैंने music सीखना शुरू किया।
वाह,
तो ये 1994 की बात है।
अच्छा,
तो मैंने, मेरे मामू हैं जनाब मुशफ़िक नौखेज़ साहब, ये फैसलाबाद के बड़े नामवर उस्ताद हैं।
जी जी, एग्जैक्टली ऐसे ही है।
तो मामू भी हैं, उसका भी मैंने फ़ायदा उठाया।
वाह वाह,
तो उन उनसे मैंने रस्म शागिर्दियत की 1994 में, I was in grade three.
अच्छा, वाह,
तो उनसे मैंने ईस्टर्न क्लासिक की तालीम लेना शुरू की मैंने।
हम्म
तो उसके बाद ग्रेड नाइन तक मैं उनसे सीखता रहा। फिर कुछ फैमिली में उनके कुछ ऑब्वियसली ज़िम्मेदारियाँ उनकी बढ़ गई कुछ, तो उनके पास टाइम की कमी की वजह से उन्होंने फिर मुझे अपने ही एक जो शागिर्द शागिर्द भाई हैं राहत विलियम साहब, तो उनके पास उन्होंने मुझे भेजा।
हम्म हम्म,
तो फिर ग्रेड नाइन से लेके अभी तक खुदा के फ़ज़ल करम से 2019 है, अभी तक सीख रहा हूँ मैं उनसे, रा, राहत विलियम साहब से, राहत विलियम साहब से।
वाह, राहत विलियम साहब से, क्या बात है। तो जब ग्रेड थ्री में थे आप, तो उस वक्त आपकी एज क्या होगी?
आ, उस दौर में अभी तो यह है कि फोर इयर्स के बच्चे को ले लेते हैं स्कूल में, तो हमारे दौर में थोड़ा सा वो
हाँ, थोड़ा लेट होता था स्कूल जी।
जी लेट स्कूल था। तो it was I think ये एट इयर्स होगा, एट एट इयर्स।
सेवन एट सेवन और एट इयर्स के थे आप, सही है। तो उससे मतलब आपको बचपन से ही कि कैसे आपको ये शौक पड़ा कि मैं music सीखूं? और आठ साल का बच्चा, उसको तो शरारतों के अलावा और कुछ नहीं सूझ रहा होता ना। तो
हाँ जी, ये है कि एक बड़े मौसीकी के नामवर मामू भी और हमारे मुशफ़िक नौखेज़ साहब मेरे उस्ताद भी उस वक्त, एक अफजल शहजाद साहब बड़े अच्छे नामवर, हाँ जी उनकी, और राहत विलियम साहब सदाई पाकिस्तान चर्च में यहाँ पे।
क्या बात है, क्या बात है जी। जी जी।
तो जब प्रोग्राम्स में उनको सुना करते थे तो it was my wish कि कभी ऐसा भी हो कि मैं इनकी तरह जो है ना वो सिंग किया करूँ, इनकी तरह मैं worship किया करूँ।
हाँ
और सबसे जो मज़े की बात बीच में लगती थी, जो मेरे लिए बड़ी अट्रैक्शन थी, कि जैसे चर्च या कोई प्रोग्राम ख़त्म होना तो लोगों ने पीछे पीछे उनके जाना, हाथ उनसे मिलाने की कोशिश करनी।
हाँ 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 डेफिनेटली वो हाँ जी।
कभी कभी मैं भी छोटा था, ट्राई करता था हाथ मिलाने की, कभी कभी वो देख लेते थे, कभी कभी वो नहीं थे देखते।
बड़ा चार्म होता है ना वो सेलिब्रिटीज़ को मिलने का।
तो तो आ, क्योंकि बचपन में तो दुनिया यही थी ना उस वक्त यूट्यूब था ना उस वक्त इंटरनेट था तो यही था स्टेज के ऊपर ही फनकार जो थे यही थे।
जी जी। एग्जैक्टली ऐसे ही है। या
तो इनको मिलने की कोशिश करनी और ये मेरे एक्चुअली आप कह लें कि उस वक्त बचपन में मेरी अट्रैक्शन थी कि इन जैसा बनना है।
हाँ हाँ। वाह।
तो फिर मैंने बाकायदा मतलब शुरू किया।
ऐसा महसूस हो रहा है जैसे आप बचपन मतलब उस एज में भी बड़े बाज़ौक थे, है ना? वो होता है ना कि मतलब जैसे मैं शुरू में बात कर रहा था कि उस वक्त तो बच्चों को शरारतों के अलावा कुछ और सूझ नहीं रहा होता, तो आप मतलब बैठ के देख रहे हैं music और उसको एंजॉय कर रहे हैं, फिर आपके अंदर एक विश है कि आप सेलिब्रिटीज़ को मिलें, अपने फेवरेट जो आपके परिस्तार हैं, सिंगर हैं, आप उनके साथ हैंड शेक करें और उनके पास बैठे, तो that was amazing.
तो एक और भी बीच में एक फैक्टर है कि हमारी फैमिली में अब्बा जान नहीं लेकिन दादा जो थे तो वो music वगैरह किया करते थे, वो कैथोलिक चर्च में वो मतलब music किया करते थे।
हम्म
तो उस दौर के मुताबिक जैसा भी गांव में वो music था, लेकिन वो ये कह लें कि फैमिली में ट्रैवल किया है।
हम्म
तो नेक्स्ट मैंने उसको कंटिन्यू किया।
वाओ।
तो एक कह लें कि बड़े चैलेंजेस थे उस वक्त, क्योंकि स्टडीज़ का बड़ा दौर दौरा था, हर तरफ क्रिश्चियंस के ऊपर होता था कि भी क्रिश्चियंस जो हैं वो उनको बढ़ना चाहिए आगे।
हम्म जी जी।
तो music इतना वेल अप्रिशिएटेड प्रोफेशन नहीं था और ना वो तो बहुत से चैलेंजेस थे।
<laughs> बिल्कुल ऐसे ही है। जी जी जी।
कभी कभी तो अब्बा ने कहना कि मतलब ये वेस्ट है टाइम, मतलब आप टाइम अपना वेस्ट करें इस पर।
हाँ हाँ।
तो थोड़ी सी हार्डशिप भी आई, लेकिन मैंने नहीं उसको आ, मतलब music मेरे अंदर पैशन था कि मैंने ये करना है, क्योंकि एक बच्चों का एक चार्म होता है ना, ये किसी के लिए तो ऑब्वियसली एक एक छोटी सी बात होगी कि मैंने उस जैसा बनना है, लेकिन जो जिसके अंदर ये पैशन होता है तो ऑब्वियसली वो आ, उसकी कदर कीमत का तो उसी पत, उसे ही पता होता है।
हम्म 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 बिल्कुल ऐसा ही है।
तो ये मेरे आइडियल थे अफजल साहब, राहत विलियम साहब, Mushfiq Naukhez साहब।
Wow. And it was coming to my mind के लाइक जब आपके अंदर ये जुस्तजू है कि मैं music को सीखूं, तो फैमिली में से फिर किसने आपको सपोर्ट किया? क्योंकि बात तो वही है ना कि भाई अभी तुम्हारी एज नहीं है, अभी तुम्हें पढ़ना है, अभी आगे बढ़ना है, जब बड़े हो जाओगे फिर देखेंगे। तो like who was one of the good supporters in your family?
and मैं इस uh, इस प्रोग्राम के वसीला से मैं uh, मतलब जो है उनको अप्रिशिएट करना चाहूँगा, उनको thank you कहना चाहूँगा। आपने उनका नाम, वो uh, मेरे बड़े भाई हैं आशिर साहब, और वो इस वक्त हेड मास्टर हैं गवर्नमेंट स्कूल के।
Sure sure yeah. Wow. हाँ गुड। अच्छा।
तो he was the one who supported me a lot he said that कि मैं तेरे साथ हूँ। कभी डांट डपट पड़ जानी तो मैंने कहना मैंने छोड़ देना, अब नहीं मैंने करना, अब आने आज मुझे डांटा है और ये है वो।
अच्छा।
तो उन्होंने मुझे कहना कि नहीं, छोड़ना नहीं है, मैं तेरे साथ हूँ, तू टाइम मैनेज कर ले, ऐसे करके स्टडीज़ मॉर्निंग में कर ले तो शाम को प्रैक्टिस कर लिया करे या तू छुप के मतलब प्रैक्टिस, मैं तेरी सपोर्ट करूँगा।
हाँ हाँ।
He was the one who was actually saying कि ये मेरा भी शौक़ है तो मैं तो नहीं कर कर, कर पा रहा, लेकिन मैं आप में देख रहा हूँ।
अच्छा, good. कर पा रहा लेकिन आप करो। ये बहुत बड़ी कुर्बानी होती है ना।
हाँ जी, तो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया।
वाह वाह, गुड।
तो मैं आज आज बल्कि हर प्रोग्राम पे और हर जगह पे उनका तज़किरा करता हूँ कि उनकी बड़ी सपोर्ट साथ रही है, वरना उस्ताद भी अपनी जगह हैं, सारे जितने भी मुअल्लिम आपकी अपनी जगह हैं, लेकिन घर से सपोर्ट ना हो तो मुश्किल है।
हम्म। बहुत मुश्किल हो जाता है। एग्जैक्टली। तो फिर आपने music के साथ साथ स्टडीज़ को केटर किया, तो कहाँ तक लेके गए फिर आपको?
जी जी। हाँ जी, आ, मैंने एमएससी सोशियोलॉजी की है और आ, मुश्किल था, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैनेज नहीं हो सकता, हो सकता है मैनेज।
वाह। हाँ हाँ।
आपको मैनेजमेंट एक स्किल है जो कि आपको सीखने से आता है, या आप कह लें कि ये खुदा की तरफ से गाइडेंस भी होती है, तो मैनेज करना जो है ना वो ज़रूरी है।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैंने इसको मैनेज किया, फिर स्टडीज़ के साथ मैंने मैनेज किया।
हाँ हाँ।
तो बल्कि मैं आ, आ, मतलब इस प्लेटफॉर्म के थ्रू चाहता भी हूँ कि ये मैसेज ज़रूर नौजवानों को जाए कि music करने वाले और स्पेशली हमारे क्रिश्चियंस में ये हमारे ऊपर एक, मैं आपको कह कह सकते हैं कि फ़र्ज़ है खुदा उनकी हमदो सना।
बिल्कुल बिल्कुल। वाह।
तो अगर आप सीखते हैं तो ये आपके ऊपर फ़र्ज़ भी है, लेकिन इसको साथ में मैनेज करें।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
मैं पहले भी एक अपने दोस्त के साथ बात कर रहा था कि प्रोफेशन एक्चुअली एक वो स्टेज है जो पोस्ट स्टडीज़ है या पोस्ट आपकी ये कह लें कि तालीम तालीम याफ्ता होने के बाद की स्टेज है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप जब स्टडीज़ लाजमी है, क्योंकि music भी आज अगर कोई कहे कि मुझे music, मैं तालीमी याफ्ता नहीं हूँ और मैं music करूँ अच्छा, तो it's it's bit difficult, hard है।
hard हो जाता है ना, हाँ, हार्ड हो जाता है। तो कुछ थोड़ा सा एक्सपीरियंस हमारे नाजरीन के साथ आप शेयर करेंगे कि आप किस तरह से अपनी स्टडीज़ को और music को मैनेज करते थे, लाइक बैलेंस करना, that is quite tough जो आप बात कर रहे हैं कि जब दिल में शौक हो ना कि भाई मैंने music को, आजकल मतलब जो बात देखी गई है वो ये है कि अगर किसी शख्स को music का शौक है, उसने music शुरू किया है तो उसने स्कूलिंग छोड़ दी है, मतलब ड्रॉप कर दिया है उसको, और फिर अपने आप को ऐसा music में ढाला है कि उसका चाल ढाल, उसका बोल चाल, वो बिल्कुल उसके उस पर्सनैलिटी से या तालीम का एक जो लेवल होता है उससे बिल्कुल हट जाता है, है ना।
हाँ जी।
तो किस तरह से आपने इसको मैनेज किया, कुछ थोड़ा सा शेयर करें हमारे साथ।
देखें, music in terms of music अगर मैं कहूँ तो music की जो ये आपने बात कही है कि अभी सब कुछ छोड़ के तो music शुरू कर दिया, तो आ, ये मेरे ख्याल से एक अच्छी अप्रोच नहीं है, क्योंकि मैंने खुद एक्सपीरियंस किया तो मैं ये नहीं कह सकता कि अगर कोई कहे कि मैं सब कुछ छोड़ के music करूँगा तो आई बी द बेस्ट, ऐसा नहीं हो सकता।
हम्म हम्म हम्म।
एक एक force in a definite direction and at a right time वही फ्रूटफुल होती है।
hmm
अब मैं एक आम आम से एक बात कर रहा हूँ, एक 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 बंदा कहता है कि मैं दो घंटे का रियाज करता हूँ।
बिल्कुल सही है। हम्म।
अब वो दो घंटे रियाज कर रहा है और अनगाइडेड है तो उसमें वो गलत हर दफ़ा जब प्रैक्टिस करता है तो वो गलती कर रहा है।
हम्म
That means दो घंटे उसने गलती की प्रैक्टिस की और वो पक्की हो गई।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ठीक है ना? तो instead of doing all the day और सब कुछ छोड़ के uh, एक बहुत बड़े वायलिनिस्ट अभी भी है वो हयात हैं पूरी दुनिया में वो उनको नंबर वन uh, जो है वो काउंट करते हैं।
yes हम्म
इट्ज़ख पर्लमैन आपने उनको सुना होगा। इसराइल से है उनका ताल्लुक।
हम्म
तो वो कहते हैं कि आप you spend just one one dedicated one hour to music and that would be enough और वो एक इतना कामयाब बंदा अगर कह रहा है अब हमारी प्रैक्टिस ये है कि दो मिनट करके अगर हम सांस ले लिया, उठ के पानी पी लिया अम्मा की भी बात सुन ली, अब्बा की भी बात सुन ली, फिर घूम के आए।
वाह वाह
If you are spending time on your practice like this it will take the whole day तो ये फ्रूटफुल नहीं है।
बिल्कुल श्योर बिल्कुल
Dedicated one hour to two hour is enough और मैं यही करता हूँ।
हम्म वाह वाह
और यही चीज़ मेरी लाइफ में थी।
वाह
हमने स्टडीज़ भी कंप्लीट की और मेरा जब टाइम मुझे याद है कि मैं जब प्रैक्टिस में बैठता था तो मैंने भाई को भाई के साथ बहुत था तो कोई मेहमान आया जो भी है तो उनको मैंने कहा कि ये टू आवर डेडिकेटेड मेरा टाइम है जब मैं हाँ तो वो डील करेंगे मैं उठूँगा इसके बाद अपनी प्रैक्टिस रियाजत के बाद उठ उठ के जाऊँगा वरना नहीं मैं नहीं उठूँगा।
हम्म भाई डील करेंगे। रियाज़त के बाद उठूँगा। बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक है वंडरफुल।
तो टू आवर्स या नो मैटर सारा दिन स्पेंड करने से या टू आवर्स में डिफरेंट है और डेडिकेटेड टू आवर्स या थ्री आवर्स व्हाटसोएवर अब ट्वेंटी फोर आवर में आप अगर आप कहें कि मैं सब कुछ छोड़ के बैठ जाऊँ तो I don't suggest this being a musician और कह लें कि अगर आ, मतलब कामयाबी हासिल हुई है हमें तो ये एक्सपेरिमेंट इसका मतलब कामयाब है कि आप डेडिकेटेड टू आवर्स दें थ्री आवर्स अ डे दें तो that's enough that's enough
हम्म हम्म बिल्कुल सही है। हम्म वाह तो अभी भी आसिम आपकी रियाज़त की वही रूटीन है?
अभी थोड़ा सा थोड़ा सा फ़र्क पड़ गया लेकिन यह है कि
थोड़ा सा फ़र्क पड़ा है। हाँ। अभी मैरिड लाइफ है और बच्चों को टाइम देना भी होता है।
हाँ मैरिड लाइफ है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल छोड़ा नहीं है इसको।
हाँ हाँ।
आ, ये है कि बहुत ज़्यादा है तो एक डे या टू डेज़ का गैप आ जाता है लेकिन ज़रूर है।
अच्छा अच्छा।
वही पुरानी मेहनतें जो हैं वो काम आ रही हैं।
हाँ वो डेफिनेटली डेफिनेटली वो तजर्बा फिर काम करता है ना बहुत सारी बातों में बिल्कुल ठीक है।
हाँ जी जी जी।
तो आसिम आप चूँकि म्यूजिशियन भी हैं तो अ, कितने साज़ आप बजा सकते हैं?
जी अबूर होना किसी साज़ के ऊपर तो ऑब्वियसली एक it's a great challenge to say this और to claim this that I have done this fully.
hmm
तो ऐसा नहीं है।
हम्म
uh, मैं थ्री इंस्ट्रूमेंट्स प्ले करता हूँ और उसमें गिटार है, वायलिन है और पियानो है।
हम्म
बेसिकली मैं पियानो को मतलब ज़्यादा तरजीह देता हूँ।
अच्छा पियानो की आपने बाकायदा से तालीम हासिल की है।
जी, पियानो की, वायलिन की भी, गिटार की भी।
वाह वाह।
तो उसमें ये है कि तीन साज़ मैं जो है ना वो प्ले करता हूँ।
जी तो आसिम आप दो उस्तादों के ज़ेर तरबियत आपने जो है वो music सीखा, मुशफ़िक साहब और राहत विलियम साहब, तो कुछ मतलब वो डिफरेंस फील किया आपने?
जी।
कभी कभी हमें मौका मिलता है ना कि लाइक हम फ़र्क महसूस कर रहे होते हैं कि इस उस्ताद ने कम सिखाया, इस उस्ताद ने ज़्यादा सिखाया, वो ज़्यादा गुस्से वाले थे, ये ज़्यादा प्यार करते हैं, तो कुछ डिफ्रेंसिएशन कुछ बताएंगे आप हमें?
एक बड़ी अच्छी बात मुझे याद आ गई है। अम्मा कहा करते थे कि बच्चा अपनी ना बातों से, अपनी हरकतों से प्यार लेता है।
हाँ।
तो मेरे ख्याल से ये सारी ज़िम्मेदारी जो है ना वो स्टूडेंट पे ही आती है कि वो प्यार ले या उनके गुस्से का निशाना बने।
हम्म हम्म सही है।
तो खुशकिस्मती से मुझे दोनों उसातिज़ा से मुझे प्यार मिला है। लेकिन मुशफ़िक नौखेज़ साहब मेरे मामू भी हैं, तो उनके साथ थोड़ा सा आप कह लें कि एक फ्रैंकनेस का लेवल थोड़ा सा अ बिट ज़्यादा था।
हम्म
लेकिन राहत साहब के साथ भी बहुत बहुत ही अच्छा वक्त गुजरा है, अभी भी गुजर रहा है।
हम्म
तो आ, मैं मैं कहूँगा ये मैं आ, मतलब इस प्लेटफॉर्म के थ्रू कि मैं खुशकिस्मत हूँ कि मैं इन उसातिज़ा के ज़ेर साया रहा हूँ और अभी भी हूँ।
वाह।
और बहुत कम होता है कि आ, मतलब जो है वो आ, मतलब कुआं प्यासे के पास आए। तो ये बड़ी एक कह लें कि ऑपोजिट सी ईडियम है, एक ऑपोजिट सा मुहावरा है कि प्यासा जो है ना वो कुएं के पास जाता है।
हम्म हाँ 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 हाँ।
लेकिन यहाँ पे क्या होता था, मैं यहाँ पे एक अपनी तारीफ़ वाली सेल्फ प्रेजिंग वाली बात नहीं है, मैंने प्यार उनसे लिया है ख़ुद, तो उसकी वजह से हुआ करता था। राहत साहब भी, मुशफ़िक साहब भी मुझे उन्होंने कॉल करके कहना, उन्होंने कहना कि आ यार ये नई चीज़ है तो देख इसको, क्योंकि उस हमारे दौर में आजकल तो बहुत बच्चों के पास आप कह लें कि एक चांसेस हैं, वो यूट्यूब खोलते हैं, वो इंटरनेट खोलते हैं, वेबसाइट खोलते हैं, वहाँ पे कंपैरेटिव एनालिसिस होते हैं, वहाँ पे रागों की बातें हो रही हैं सब कुछ।
वो मोहब्बत में खुद से आपको बुला लेते थे या आपके पास आ जाते। वाह। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है।
हमारे दौर में ऐसा नहीं था, तो हमारे लिए तो बड़ा बड़ा एक नया नाम होता था कि चंद्र कौंस, यार ये क्या चीज़ है, चंद्र कौंस है।
यस यस यस।
तो उन्होंने कहना अच्छा भी आज आ, मैं तुझे एक राग नहीं सिखाता हूँ, तो ये इसमें से वर्जित कर दिया, ये वाला सुर, ये वाला सुर वर्जित कर दिया, तो ये शक्ल आई है। तो पूरा हफ्ता दो हफ्ता वो जहन में वही घूमते रहना हमारे कि चंद्र कौंस सीखी है या बैरागी भैरव सीखी है या सालक विराली टोडी सीखी है।
वाह वाह वाह। वाह।
तो ये ये वो नाम होते थे जो जो हमारे लिए बड़ी एक वो आप कह लें कि एक चाम वाली बात थी, क्योंकि और तो कोई सोर्स था नहीं।
क्या बात। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो बहुत प्यार मिला, उन्होंने खुद बुला बुला के कहना कि आप आएँ सीखें।
वाह।
तो इसी तरह राहत साहब ने वो आ, उन्होंने मुझे अक्सर कॉल करके कहना कि यार आसिम तुमने वो भूपेश्वरी की है, तो मैंने कहना उस्ताद जी मैं मैं नहीं की मैंने। तो उन्होंने कहना यार आप मेरे पास आओ तो मैं आपको इसको बताता हूँ, इसका चलन वगैरह ये है वो।
वाह।
तो कई दफ़ा ऐसे होता था कि मैं कहता था कि मुझे मैं थोड़ा बिज़ी हूँ। तो ये दौर भी आप चेक करें कि मतलब एक स्टूडेंट कह रहा है कि मैं थोड़ा सा बिज़ी हूँ, लेकिन वो फिर भी कोशिश कर रहे हैं कि आप दोबारा आएँ और सीखें।
हाँ वाह वाह।
तो ये मैं खुशकिस्मत इस मामले में रहा हूँ। और बल्कि क्रिश्चियन कम्युनिटी आई में से कि वो खुशकिस्मत है कि उनके उनकी कम्युनिटी में ये नामवर लोग मौजूद हैं जो सिखाना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। और ये बहुत बड़ी बात है जब आपको ऐसे उस्ताद मिल जाएं जो आपको सिखाना चाह रहे हैं, है ना।
जी।
वरना ये होता है कि उस्ताद से इल्म लेना पड़ता है, उस्ताद देने के लिए तैयार नहीं होते। मतलब जो एक आम कॉमन सी बात है, लाइक ऐसे उसातिज़ा का मिल जाना भी मैं समझता हूँ कि वो गनीमत है, है ना।
जी जी। जी और मैं मैं बहुत इस बात को बल्कि इस प्लेटफॉर्म से मैं अपने क्रिश्चियन कम्युनिटी को कहूँगा कि वो खुशकिस्मत हैं। उनको आज ज़रूरत नहीं है बाहर जाके आपको तालीम लेने में कोई हर्ज नहीं है। मैं मैं अपनी बात को क्लियर करता जाऊँ, इसका ये मतलब नहीं है, it's not sort of discrimination कि आप बाहर ना जाएं, लेकिन आपके घर में वो लोग बैठे हैं जो आपको सिखाएंगे और ख़ुशी से सिखाएंगे और दिलजोई के साथ सिखाएंगे।
आमीन। बिल्कुल। वाह वाह, बिल्कुल ऐसा है।
तो मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। आज जो कुछ भी है, these are not formal words के मतलब मैं वो एक जो कॉमन एक वर्ड होता है कि मैं आज अपने उस्ताद की वजह से हूँ, मैं हकीकतन अपने उस्तादों की वजह से।
वेरी नाइस आसिम। आसिम के साथ बातें हो रही हैं और वो अपने एक्सपीरियंसेस और अपने उसातिज़ा के बारे में हमें बता रहे हैं कि किस तरह से लाड प्यार के साथ उनके उसातिज़ा ने उन्होंने सिखाया है और उन्होंने भी बड़ी मेहनत लगन के साथ सीखा है और उस पर बहुत ज़्यादा मेहनत करके अपने उस सीखे हुए इल्म को पॉलिश करके आज वो एक कामयाब म्यूजिशियन है, worship लीडर है। इनके साथ और भी बातें होंगी और आसिम से हम कुछ इंस्ट्रूमेंट्स भी सुनेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। कहीं मत जाइएगा, मिलते हैं right after the break.
Aao Sana Gaiin अपने मसीहा की, आओ सना गाएं अपने मसीहा की। जो बचाता है वही देता है जिंदगी हमेशा की।
Thanks for watching. Please like this video and comment below. For watching our more videos and latest programs, do not miss to subscribe our YouTube channel. For more notifications, click on the bell icon. You can also follow us on PMI TV Official on Facebook.